वेलकम टो इशानी वीडियो जो कि आप सब को काफी ज़्यादा कन्फ्यूज कर रहे हैं तो चलिए आपको हम बताते हैं आने वाले एपिसोड में क्या खास देखने को मिलेगा और साथ ही साथ क्या नताशा का प्लैन कामियाब होगा उसको बताने से पहले आप सब एक लाइक ज़रूर कर दीजेगा क्योंकि हम आपके लिए काफी ज़ादा मेहनत करके ऐसे ही रियल और इंट्रस्टिंग अप्डेट लाते रहते हैं आप एक लाइक करेंगे हमें अप्रिसियेशन मिलेगी और हम आपको ऐसे ही रियल और इंट्रस्टिंग अप्डेट हमेशा प्रोइट कराते रहेंगे आप सबको आने वाले एपिसोड में देखने को मिलेगा कि अब यहाँ पर प्रित्वी एक नया प्लैन बना कर प्रीता को घायल और प्रीता को मारने की कोशिश करने वाला है शरलिन के सामने नताशा के ऐसे प्लैन्स आ रहे हैं जिसके बाद में नताशा के प्लैन्स सुनकर शरलिन भी शौक हो रही है यहाँ पर अब प्रीता और उसके बीच में यानि करन के बीच में काफी जादा थोड़ी यहाँ पर खटी मेटी नोग जोग आपको देखने को मिलेगी जिसे देखकर आप काफी जादा खुश भी होंगे लेकिन यही पर एक ऐसा इशारा मिलेगा आपको जो कि यहाँ पर चौका कर रख देगा वो कौन सा इशारा है चली आपको बताते हैं नताशा चाहती है करन और प्रीता के बीच में गलत फैमी पैदा करना और यहाँ पर वो काम्याब होते वे भी थोड़ी दिन के लिए नजर आएगी लेकिन कैसे होगी काम्याब वो आपके मन में सवाल होगा चली आपको बताते हैं करन और प्रीता के बीच में गलत फैमीया पाने दे रहा होगा लेकिन बड़ा यहां पर खुलासा तो तब होगा जब नताशा की तरफ से लगाया जाएगा करन के उपर जूटा इल्जाम जिसके बाद में यहां पर करन की आँखे खुलेंगी और उसके साथ साथ प्रीता के सामने सबसे बड़ी यहां पर आएगी एक गलत फहमी कि आखिर में करन ऐसे कैसे कर सकता है और यहां पर प्रीता भरोसा ना करते वे भी नताशा के उपर यहां पर भरोशा कर लेगी एक बार के लिए और उसके बाद में उन दोनों की बीच में ऐसी यन बनाएगी जो कि यहां पर जल्दी ही सुलट जाएगी क्योंकि नताशा होने वाली है एक बार फिर से एक्सपोज वो कब होगी उसके बारे में आने वाले ट्रैक में आपको बता देंगे लेकिन वहीं दूसरी तरफ प्रित्फी ने जो प्लैन बनाया है उसके बीच में शरलिन और बाकी सब लोग उसका साथ देते वे नज़र आएंगे लेकिन आएगी बीच में श्रिस्टी और यहाँ पर श्रिस्टी को प्रित्फी बोलते वे नज़र आएगा कि आखिर में अगर तुमने मेरे पहले जैसे कामों में टांग अड़ाई तो तुम्हें मैं कहीं का नहीं छोड़ूँगा और तुम्हें इतनी बुरी तरह से यहाँ पर माज़ूँगा जिससे कि तुम्हारा पता भी नहीं चलेगा जिसके बाद में शरलिन हस्ते वे कहती है या अखिर में जाओ जाओ देखते हैं तुम क्या भी गाड़ पाओगे अब यहाँ पर नताशा के प्लैन के बारे में आपको तो पता चल चुका और आने वाला ट्रैक इसी से जुड़ा होने वाला है तो आप कितने जादा एक्साइटेड हैं आने वाला एपिसूट देखने के लिए कमेंट करके जरूर बताना चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना थैंक यू